ग्रामीर इलागों के विकास की बातें सालों से हुती आ रही है। लेकिन ये किसी भी सरकार में पूरी नहीं हुती। यहां के लोग विकास के तौर पर सड़क, पानी और स्वास्ति सुवधाओं के लिए सरकार की रह देख रहे हैं। गाउ में स्वास्त केंद्र तो है पर डॉक्टर नहीं तंकी तो है लेकिन पानी नहीं ये हालात हैं उस गुलड़िया भूप सिंगाउं के जिसे खुद केंद्री, महिला बाल, कल्यान, मंत्री और पीली भीत की सांसद मेनका गांधी ने गोद लिया है जी हां, दो हजार चौदा के लोगसभाचुनाओ जीतने के बाद मेनका गांधी ने इस गाउं को गोद लिया था इतने सालों में मेनका गांधी इस गाउं का हाल लेने केवर एक से दो बार पहुची है मेंका गांधी के गोध लिये इस गाउं में विकास कारे तो हुए लेकिन भरस्टाचार के पलीते ने इसमें रोग लगा दिया प्रधान मंत्रे अवास योजना के तहत यहां के ग्रामीडों को आवास दिया जाना था लेकिन यहां के प्रधान और सचिव की साथ गाट के चलते इसका फाइदा नहीं मिला ग्रामीडों ने बताया कि मुख्य और सचिव आवास देने के नाम पर 25 से 30,000 रुपे मांग रहे हैं वहीं इस आदर्श गाउं में स्वास्ते सुवधाओं की बात करे तो यहां उपकेंद्र के बाहर गंदगी का भरमार है डॉक्टर के बजाए यहां ताले लत्के हुए हैं मरीजों को पूरन पुर और पीली भीत लेकर जाना पड़ता है ग्राम प्रधान का कहना है कि उन्होंने बहुत सारे विकास कारी करवाए है ऐसे में आखिर कप इस गोदलिये गाउं को पुछकारा जाएगा यह तो आने वाला समय ही बताएगा यह गाउं है गुललिया भूप सिंग जो की सांसद मेनका गांदी का गोदलिया गाउं है यह गाउं तो आदर्स गाउं जरूर है लेकिन यह गाउं अने गाउं की तरह ही बिल्कुल है हर गाउं की समस्य के तरह यहां पी समस्य है अस्पताल है तो डॉक्टर नहीं इसे लगातर गाउं में लोगों की बीच में रोज बना हुआ है अब देखना होगा कि ये गोदलिया गाउं कब तक पूरी तरह सफर हो सकता है ETV के लिए शिवंपोर्वाल पिलिवीद